Hello everyone, welcome you all the strugglers on your own channel the Unlimited Struggler. आप सभी स्ट्रगलर्स का आपके अपने चैनल the unlimited struggler में एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। मैं Santosh Kumar Sankhyan एक बार फिर प्रस्तुत हूँ आपके सामने एक नया एजुकेशनल अपडेट लेकर के। ये अपडेट आया है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी का जो एक विंग है, University Institute of Legal Studies जो है एवालॉज चौड़ा मैदान में स्थित है शिमला में, उसकी तरफ से। इस अपडेट में मैं आपको बताने वाला हूं कि जो U I L S है, University Institute of Legal Studies, Himachal Pradesh University का पार्ट, उसने जो है अपने नए सत्र के लिए, जो नया सत्र अभी बैठने वाला है फर्स्ट ईयर का, फ्रेश एडमिशंस का, उसके लिए जो है प्रोस्पेक्टस जारी कर दिया है और वो प्रोस्पेक्टस जो है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी की साइट पे अपलोड किया हुआ है। उस प्रोस्पेक्टस में डिफरेंट तरह की जानकारी दी हुई है एडमिशन से रिगार्डिंग, क्या प्रोसेस फॉलो किया जाएगा, कौन कौन सी इंपॉर्टेंट डेट्स है, फीस स्ट्रक्चर क्या रहेगा, कितनी जो सीट्स हैं, अवेलेबल सीट्स हैं वहाँ पे, क्या पूरा प्रोग्राम रहेगा, सिलेबस क्या होगा, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस क्या रहेंगी, पूरा करिकुलम उसमें डिस्कस किया गया है। उसी के बारे में आज आपके सामने चर्चा करूंगा इस वीडियो में। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखें, लास्ट में लाइक जरूर करें। इस कोर्स के बारे में मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट तरह की जो भी इंफॉर्मेशन उस इंफॉर्मेशन ब्राउजर में लिखी हुई है, प्रोस्पेक्टस में लिखी हुई है, वो आपके सामने एज it is रखने वाला हूं। तो वीडियो को ध्यान से देखें, लाइक जरूर करें, लास्ट में कमेंट करें अगर आपकी कोई क्वेरी होती है तो, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो भी प्लस टू के बाद B A L L B integrated जो कोर्स है फाइव ईयर का, उसमें एडमिशन लेना चाहते हैं U I L S में। और साथ ही सब्सक्राइब कर ले मेरे चैनल को अगर आप नए मेरे चैनल पे, ताकि एजुकेशन सेक्टर से रिलेटेड हर लेटेस्ट अपडेट आप तक जल्दी जल्दी सबसे पहले मेरे चैनल के माध्यम से पहुंचे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो लीजिए दोस्तों, ये है वो ई प्रोस्पेक्टस जो जारी किया है Himachal Pradesh University Institute of Legal Studies जो है U I L S उसके द्वारा, और इसमें डिफरेंट तरह की जो तमाम जानकारी दी गई है कोर्स से रिलेटेड। ये जो ब्राउज़र जारी किया उन्होंने इन्फॉर्मेशन ब्राउज़र, वो वैलिड है दो हज़ार इक्कीस बाईस के सेशन के लिए, यानी कि जो नया सेशन बैठने वाला है B A L L B honours five year integrated law course का, उसके बारे में बताया गया है। H P U I L S एबालॉज चौड़ा मैदान में जो है शिमला में स्थित है। और जो इस ब्राउज़र की जो कीमत है, अगर आप फिजिकली वहाँ पे लेंगे तो पंद्रह सौ रुपये है, जिसमें जो एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो आपको अवेलेबल मिलेगा। साथ ही इसमें क्या बताया गया है, जो इंपॉर्टेंट डेट्स यहाँ पे बताई गई है, last date for submission of online application जो है वो तीस छः दो हज़ार इक्कीस जो है वो बताई गई है, यानी कि आप इस महीने की जून महीने की तीस तारीख तक पाँच बजे तक जो है शाम तक आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद करेक्शन विंडो जो ओपन रहेगी आपकी सात जुलाई दो हज़ार इक्कीस यानी कि सात सात इक्कीस तक खुली रहेगी। फर्दर इंटरव्यू और काउंसलिंग का शेड्यूल अभी जारी नहीं किया गया है, ना तो बताया गया है कौन सी डेट को इंटरव्यूज कंडक्ट किए जाएंगे या काउंसलिंग कंडक्ट की जाएगी, क्योंकि कोविड की वजह से अभी ये डिस्क्लोज नहीं किया जा सकता।
इसके अलावा वेन्यू जो इंटरव्यू रहेगा काउंसलिंग का वो University Institute of Legal Study एबालॉज चौरा मैदान शिमला ही रहेगा। और मेरिट लिस्ट भी अभी इसमें कोई जानकारी नहीं है कि कब तक डिस्प्ले की जाएगी, क्योंकि अभी जो है वो प्रॉब्लम चली हुई है कोविड की। और इसमें जो प्लस टू बेस पे जो है एडमिशन होती है और काउंसलिंग में कैंडिडेट्स को अपने ओरिजिनल सर्टिफिकेट सारे जो है वो लगाने पड़ते हैं, बताने पड़ते हैं और उसकी कॉपी जो है वो जमा करवानी पड़ती है। आगे चलते हैं तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट कॉन्टैक्ट नंबर्स दिए हुए हैं जिन पे ऊपर आप फ़ोन करके आप इंपॉर्टेंट जानकारी जो है ले सकते हैं। फर्दर बढ़ते हैं, जो डिफरेंट तरह की इसमें जानकारी दी हुई है। सबसे पहले तो vice chancellor of university Himachal Pradesh university का इसमें मैसेज है। Then after directors message हैं जो कि डायरेक्टर हैं आ, <clears throat> हमारे you I L S के। ये मैंने आपके साथ शेयर कर दिया एडमिशन डेट्स के बारे में, कौन कौन सी डेट को आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके आगे जब हम बढ़ते हैं तो हमें इसमें मिलेगा ऑब्जेक्टिव्स और इसके डिस्टिंग्विश जो पर्सनैलिटीज़ हैं इस you I L S की, उनके बारे में नाम पता उनका बताया गया है, जो भी यहाँ के निकले हुए जो लोग हैं, इंपॉर्टेंट कैंडिडेट्स हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो फैकल्टी का प्रोफाइल दिया हुआ है सभी लोगों का, जो भी वहाँ पे टीचर्स आपको मिलेंगे, professors, assistant professor, associate professors मिलेंगे, सबके बारे में यहाँ पे बताया हुआ है। फर्दर जब हम आगे बढ़े इसमें तो आगे हमको इसमें डिटेल मिलती है कोर्स के बारे में। कोर्स में बताया गया है कि इसमें टोटल जो है साठ पेपर होंगे ड्यूरिंग टेन सेमेस्टर, पाँच साल का कोर्स है, इंटीग्रेटेड ऑनर्स कोर्स है बी एल एल बी। और इसमें जो है सौ नंबर का आपका पेपर रहेगा असेसमेंट और जो आपके थ्योरी के मार्क्स हैं मिला करके। थ्योरी के मार्क्स को साठ सत्तर नंबर की वेटेज दी गई है और थ्योरी को तीस नंबर की वेटेज, जिसमें जो लॉ कोर्स है उसमें माइनर टेस्ट के दस नंबर, मूट कोर्ट के दस नंबर, अटेंडेंस के पाँच नंबर और वाइवा बोस को पाँच नंबर, कुल मिलाकर के तीस नंबर। और दूसरा जो सोशल साइंसेज यानी कि बी ए वाला पार्ट है उसमें माइनर टेस्ट को दस नंबर, प्रोजेक्ट और रिटर्न असाइनमेंट को दस नंबर, अटेंडेंस को पाँच नंबर और वाइवा वोस को पाँच नंबर इसमें दिए गए हैं, टोटल तीस। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का। इसमें मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है आपकी टेन प्लस टू और इक्विवेलेंट मानी गई है, जो आपको बारहवीं आपकी होनी चाहिए इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए। जनरल कैटेगरी के उसमें पचास प्रतिशत अंक होने चाहिए और एस सी एस टी के पैंतालीस परसेंट जो है वो इसमें अंक होने चाहिए। और फिजिकली डिसेबल्ड पर्सन है अगर कोई जनरल कैटेगरी से तो fifty percent, S C S T का है तो उसके भी पैंतालीस परसेंट होने चाहिए। एज लिमिट की बात करें तो बीस साल जनरल कैटेगरी के लिए, बाईस साल मैक्सिमम एज लिमिट जो है वो S C S T category के लिए, और फिजिकली डिसेबल्ड अगर कोई पर्सन है तो जनरल कैटेगरी के लिए पच्चीस साल और एस सी एस टी के लिए सत्ताईस ईयर का इसमें रखा गया है प्रोविजन। आगे अगर हम बढ़ें तो इसमें हमें बताया गया है कि जो प्रोसीजर है एडमिशन का वो क्या रहेगा you I L S में। सबसे पहले तो इसमें जो है टेन प्लस टू और इक्विवेलेंट आपका जो है वो मेरिट लिस्ट बनेगी, जो प्लस टू और इक्विवेलेंट के स्कोर होगा आपका। उसके बाद जो है मेरिट लिस्ट शो की जाएगी वेबसाइट पे और नोटिस बोर्ड पे, और उसका हिसाब से आपको कॉल किया जाएगा इंटरव्यू के लिए। इंटरव्यू का schedule U I L S ही रहेगा। जो फर्दर लोग इंटरव्यू और काउंसलिंग के बेसिस पे सिलेक्ट होंगे प्लस मेरिट उनकी जो बनेगी उसके हिसाब से, उसके बाद जो है उन लोगों को फीस एडमिशन फीस जो है जमा करवानी पड़ेगी, जिसके लिए ऑनलाइन फ़ीस एडमिशन होगी। और ये जो है नंबर, अकाउंट नंबर और I F S C code यहाँ पे दिया हुआ है। इनटेक कैपेसिटी की बात करें तो इसमें seventy five percent seats shall have reserved for those candidate who are Himachali bonafide. जो पचहत्तर परसेंट सीट्स हैं टोटल कोर्स की वो आपको हिमाचली लोगों के लिए ही यहाँ पे आरक्षित हैं। ट्वेंटी फाइव परसेंट सीट जो है वो ओपन टू ऑल हैं और पंद्रह percent seats shall be reserve for candidate belonging to schedule caste of Himachal Pradesh. Seven point five percent schedule tribe के लिए है और पाँच परसेंट सीट्स जो हैं वो रिजर्व हैं डिसेबल पर्सन जो कि हिमाचल प्रदेश के हैं विद फोर्टी परसेंट डिसेबिलिटी अगर उनके पास सर्टिफिकेट है इस तरह का। साथ ही two seats single girl child के लिए है, दो सीट जो हैं वो जम्मू एंड कश्मीर के माइग्रेंट्स हैं उनके लिए हैं और थ्री सीट जो है वो वार्ड ऑफ H P U के जो लोग हैं उनके लिए यहाँ पे आरक्षित की गई हैं। टोटल नंबर ऑफ सीट जो है एक सौ बीस रहेंगी, जिसमें से सब्सिडाइज सीट होंगी सेवेंटी फाइव और फोर्टी फाइव जो होंगी वो नॉन सब्सिडाइज सीट्स होंगी। अब बात करते हैं आगे फीस स्ट्रक्चर क्या रहेगा इसमें। फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो सब्सिडाइज सीट में जो है पर एनम का forty five thousand five hundred rupees जो है प्लस अदर चार्जेज जो है वो एक साल का रहेगा सब्सिडाइज सीट के लिए, और नॉन सब्सिडाइज के लिए अस्सी हज़ार दो सौ रुपये पर एनम का प्लस अदर चार्जेज जो है वो उसमें इंक्लूड किए जाएंगे। अदर चार्जेस की लिस्ट यहाँ पे दी हुई है, आप देख सकते हैं। और आगे हम अगर इसमें बढ़ें तो आगे हमें क्या मिलता है इसमें कि जो हमारा क्राइटेरिया फॉर रिजॉल्विंग टाइज यहाँ बताया हुआ, अगर टाई हो जाता है उसके लिए इसको आप खुद पढ़ सकते हैं। आगे जो है इसमें बताया गया है जो भी कोर्स कंटेंट आप टोटल पढ़ेंगे आपके आने वाले दस सेमेस्टर में, उनके बारे में डिटेल बताई गई है। First, second, third, fourth, fifth, six, seventh, eighth और इसके अलावा जो है नाइन्थ और टेंथ जो सेमेस्टर आपके रहेंगे, टोटल जो जो आप सब्जेक्ट्स पढ़ेंगे उनकी डिटेल पूरे सिलेबस की यहाँ पे बताई गई है। इसके बाद जो है वो लाइब्रेरी फैसिलिटी यहाँ पे अवेलेबल है, कंप्यूटर लैब अवेलेबल है। एकेडमिक कैलेंडर अभी बताया नहीं गया है कब से क्लासेस होंगी, कब एग्जाम होंगे, क्योंकि कोविड के दौरान अभी कुछ नहीं बोल सकते हैं। और वेकेशंस के बारे में भी नहीं बताया गया है। साथ ही ड्रेस कोड के बारे में बताया गया है। अटेंडेंस रिक्वायरमेंट इसमें सेवेंटी फाइव परसेंट बोला गया है। और इस तरह से जो है पूरा ऑर्डिनेंस में बताया गया है कि क्या क्या इसमें जो ऑर्डिनेंस फॉलो करता है हमारा you I L S. साथ में अगर हम लास्ट में देखें तो इसमें जो है बार काउंसिल के बारे में भी बताया गया है और इस तरह से पूरा प्रोस्पेक्टस जो है इन्होंने ये अपना जो ऑफिशियल वेबसाइट है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी की उस पर डाला है। साथ में नंबर दिए गए हैं, आप देख सकते हैं, और इन पे अगर आपको कोई कॉल करना है तो आप कर सकते हैं अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो। I hope आपको इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो। अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें, अगर आपकी कोई क्वारी होती है तो शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो भी B A L L B integrated five year course में एडमिशन लेना चाहते हैं प्लस टू के बाद। साथ ही सब्सक्राइब कर ले मेरे चैनल को अगर आप नए मेरे चैनल पे, ताकि एजुकेशन सेक्टर से रिलेटेड हर लेटेस्ट अपडेट आप तक जल्दी जल्दी सबसे पहले मेरे चैनल के माध्यम से पहुंचे। Thank you, thanks a lot.